आदाप और नमस्कार मैं हूँ सुल्तान कुरेशी और आप देख रहे हैं भीवंडी समय न्यूज आदाप शुल्तान है तर नहीं न्यूज रखेशी और आप देख रहे हैं तर नहीं वेड़को आइसने न्यूज़ अबर याज़ार गेरिया ऑड्स गई है क्या करकर रवारेवने भाग गई फ्यूर मारे गाडी तूट गए मैंने कोई नहीं है मैं लड़का देख आद्मीने उनीस अश्यावरे से बादी बर गया पुड़ापर में बेट रहादा है एक बेटी एक उतर मिश्या दीग उसका वैत मी मर गया गया प्रणाद में तूड़ गया मैं क्या गाओ किदर जेवों है मुझ पढ़ी बेश्टे हूं भाजी बेश्टे हूं तुमके देखता है सब तोरदार हुआ कुछ मदद कर हुआ यह गाड़ी लगा सको कुछ मदद कर मेरको बेवा रहतू मज़े कोई मदद करो और कुछ नहीं चाहे अदाब और नमस्कार मैं हूं सुल्तान कुरिशी और आप देख रहे हैं बीवनी समय नीज अगरब तक कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज उसे सब्सक्राइब कीजे लाइक कीजे शेर कीजे और बेल आइकों दबाना ना भूले ताकि हमारी नीज बताते हैं पेड़ गिरने की जिहां कल्यान रोड पे वाके जो विजय सेल्स है वहां पर एक बरगत का पेड़ था जो काफी पुराना था कहते हैं कि ये साथ साल पुराना पेड़ था और आज अचानक ये हवाओं तेज हवाओं की वज़ा से वहां से गिर गया और गिरने से कई बाइक वगड़ा जो है इनकी चपेट में आ गई साथ ही साथ एक गरीब मजबूर और जो वहां पर कुछ हाथ गाड़ी पर जो है वो कुछ बना कर बेचा करती थी और अपना गजर बसर किया करती थी वो गाड़ी और वो छोटा सा छोपड़ा भी उसकी जब कर दे हमने अपने चाइनल के माध्यम से आपको उनकी तस्वीरे दिखाने की कोशिश की है साथ हम वीजे सेल्स के पास जो सबसे पुराना जो बर्गत का पेड़ था जिसे साथ साल पुराना बर्गत का पेड़ का जाता है उसकी भी तस्वीरे आपको बता रहे हैं साथ हम ये भी बताने जा रहा है कि इस वक्त वहां पर जो है पूरा पूरा जो ट्राफिक है वो जाम हो चुका था जिसे अशोकनगर के और से उसे डाइवर्ट किया गया है और उस रोड को बन कर दिया गया है हाला कि पहले माहन अगर पालिका ने उसे जो है निकालने की कोशिश की लेकिन पेड़ इतना बड़ा था कि उसे निकालना जरह से मुश्किल हो रहा था इसलिए वन वबाग के लोगों को वहां बुलाया गया और उन लोगों ने आकर उस पेड़ की कटिंग शुरू की और दो धाइक खंटे के बाद उस पेड़ को काटने में कामिया भी मिली और रस्ता खुलने में कामिया भी मिली हाला कि हम आपसे हमेशा अपने चैनल के मादम से गुजारिश करते आ रहे हैं कि आप ऐसे जगाओं पर ना खड़े रहे कम सकम बारिश की दुनों में तेज हवाओं की वज़े कोई वक्त कि आपको कोई नुकसान पहुंचे अगर कोई बेढ़कर टपेड हो या चाहे जो भी पेड़ हुआ अगर वो पुराना है या कोई भी ऐसी इमारत जो पुरानी है तो आप उनसे बचकर चलें बचकर खड़े होएं और उनसे बचें ता कर आपको कोई नुकसान ना वांचे हलाकि अच्छी बात यह रही कि उसमें कोई ज मैं अपने सायोगी के साथ बिवन्डी समयनु से सुल्तान कुरेशी